Hello friends, welcome to Shrivastav classes. तो आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं AECC ability enhancement compulsory course, और ये जो हम सब्जेक्ट पढ़ने वाले हैं आज वो है communication. Communication के हम यूनिट फर्स्ट को करने वाले हैं, theory of communication and introduction. ये हमारा यूनिट फर्स्ट का पार्ट फर्स्ट है। हमारी ये जो यूनिट फर्स्ट है ये टू टू थ्री वीडियोज़ में फिनिश हो जाएगी। सो, आज हमारी फर्स्ट वीडियो है जो कि communication पर बेस्ड है, क्योंकि हमारा सब्जेक्ट ही communication है। फ्रेंड्स, ये जो AECC यानी कंपलसरी कोर्स होता है, इसमें दो सब्जेक्ट होते हैं, communication एंड EVS। ये जो हमारा communication एंड EVS है, ये BA के first year जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए कंपलसरी होते हैं। उन्हें या तो फर्स्ट सेमेस्टर में EVS या फिर communication में से कोई एक मिल जाता है, या फिर सेकेंड में। अगर उनको communication फर्स्ट सेमेस्टर में मिल चुका है तो उनको सेकंड सेमेस्टर में EVS मिलेगा। तो यानी first year स्टूडेंट्स के लिए communication एक मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, because ये उनको पढ़ना ही पढ़ना है, या तो first year में या फिर सॉरी या तो फर्स्ट सेमेस्टर में या फिर सेकंड सेमेस्टर में। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। सो फर्स्ट हमारा जो पॉइंट है वो है what is communication. इसमें हम समझने वाले हैं communication क्या है। आज की इस पूरी वीडियो में हम यही समझेंगे what is communication. सो चलिए स्टार्ट करते हैं। Communication is the process. Communication जो है ये एक प्रोसेस है ऑफ शेयरिंग आइडियाज़। शेयर करना यानी आदान प्रदान करना आइडियाज़ का, इंफॉर्मेशन का, फीलिंग्स अपनी भावनाओं का, अपने विचारों का, अपने तथ्यों का और अंडरस्टैंडिंग जो हमारे बीच समझ होती है from one person to another, यानी एक पर्सन से दूसरे पर्सन तक की अपनी बातों को, अपने आइडियाज़ का, अपने थॉट्स का आदान प्रदान करना, ये जो प्रोसेस है इसको हम communication कहते हैं। चलिए सेकंड पॉइंट पढ़ते हैं अपना। सेकंड है हमारा द इंग्लिश वर्ड. ये जो इंग्लिश वर्ड है communication is derived. Derived का मतलब होता है लिया गया। क्या मतलब होता है? लिया गया। So the English word communication, ये जो हमारा इंग्लिश वर्ड communication है इज डिराइव्ड, उसे लिया गया है फ्रॉम the Latin word, एक लैटिन वर्ड से जो कि है कम्युनिस्ट। Communication को लैटिन वर्ड कम्युनिस्ट से लिया गया है, which means जिसका मतलब होता है शेयरिंग ऑफ आइडियाज़, आइडियाज़ का आदान प्रदान करना, इंफॉर्मेशन का अमंगस्ट पीपल, लोगों के बीच में। ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं अपना। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा इन द अदर वर्ड, दूसरे शब्दों में बोले तो communication is the transmission and interaction of facts, ideas, opinion, feelings और एटीट्यूड। यानी दूसरे शब्दों में बोले तो communication जो है इसमें ट्रांसमिशन है यानी आदान प्रदान है और इंटरेक्शन है किसका, फैक्ट्स का, आइडियाज़ का, ओपिनियन, फीलिंग्स और एटीट्यूड का। इंटरेक्शन मतलब जब दो चीज़ें या फिर दो बातें एक साथ आके मिलती हैं, या जब दो लोग आपस में मिलकर बात कर रहे हैं, जब उनकी खुद के ओपिनियंस, उनकी फीलिंग्स एक दूसरे के साथ आके मिलती हैं, मतभेद करती हैं, तो इस प्रोसेस को communication कहते हैं। ओके, नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं अपना, communication is the essence of management, यानी communication जो है वो एसेंस है मैनेजमेंट का। एसेंस का मतलब होता है तत्व या फिर सार, यानी communication जो है ये सार है मैनेजमेंट का या फिर तत्व है एक मैनेजमेंट का। यानी अगर हम मैनेजमेंट किसी चीज़ की हम मैनेजमेंट करने चलते हैं तो उसमें communication एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। Communication का अच्छा होना उसमें बहुत ज़रूरी है, तभी मैनेजमेंट हो सकती है। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं अपना, basic function of management. Management का कोई भी बेसिक फंक्शन हो, जैसे कि प्लानिंग हो या फिर ऑर्गेनाइजेशन हो, कैन नॉट बी परफॉर्म्ड, उसको अच्छे से परफॉर्म नहीं किया जा सकता वेल विदाउट, किसके बिना, इफेक्टिव communication के बिना। इफेक्टिव का मतलब होता है प्रभावित, क्या होता है, प्रभावित। यानी कि बेसिक फंक्शन जो होता है मैनेजमेंट का, लाइक किसी चीज़ को प्लान करना, ऑर्गेनाइज करना, उसको एक प्रभावित communication के बिना अच्छे से परफॉर्म नहीं किया जा सकता है। लाइक हम किसी चीज़ की प्लानिंग भी कर रहे हैं फ्रेंड्स, तो लाइक दो लोग हैं, हम किसी चीज़ को प्लान कर रहे हैं, है ना, तो उसको प्लान करने के लिए भी दो लोगों के विचारों का, उनकी थॉट्स का, उनके बीच की इन्फॉर्मेशन का, उनके आइडियाज़ का, उनकी नॉलेज का मिलना बहुत ज़रूरी है। ओके, तब तक वो जो मैनेजमेंट है वो अच्छे से परफॉर्म नहीं हो पाएगा जब तक उनके बीच की जो इफेक्टिव communication है वो अच्छी नहीं होगी। वो एक दूसरे की बातों को समझेंगे, अपनी बातों को दूसरों को समझा पाएंगे, तभी उनके बीच की communication इफेक्टिव होगी और तभी वो किसी मैनेजमेंट को परफॉर्म कर सकते हैं अच्छे से। ओके, चलिए नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं अपना, communication can not take place without two parties. Communication जो है कैन नॉट टेक प्लेस, ये नहीं हो सकती विदाउट टू पार्टीज, दो पार्टीज़ के बिना ये communication जो प्रोसेस है ये नहीं हो सकती। वो पार्टीज़ कौन सी हैं, sender and receiver. Sender, sender में एक वर्ड आता है सेंड, सेंड मतलब होता है किसी को कोई चीज़ भेजना, एंड रिसीव मतलब कोई चीज़ रिसीव करना, प्राप्त करना। तो सेंडर वो आदमी होता है या फिर वो पर्सन होता है जो अपनी बात किसी को कहता है, एंड रिसीवर वो पर्सन होता है जो उस बात को समझता है, उस बात को सुनता है। तो कहने वाला सेंडर एंड उसको सुनने वाला रिसीवर और उस पर रिस्पॉन्स करने वाला रिसीवर होता है। तो बिना सेंडर और रिसीवर के communication का जो प्रोसेस है वो नहीं हो सकता। ओके फ्रेंड्स, चलिए अपना नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं। In order to make communication effective, यानी कि अगर हम अपनी communication को इफेक्टिव बनाना चाहते हैं, इफेक्टिव यानी प्रभावित बनाना चाहते हैं, sender should know reaction, sender को जानना चाहिए रिएक्शन यानी प्रतिक्रिया। किसकी प्रतिक्रिया को? Of receiver. ओके, तो अपनी communication को प्रभावित बनाने के लिए सेंडर को रिसीवर की प्रतिक्रिया को समझना चाहिए।
तो और रिसीवर की जो प्रतिक्रिया है उसको फीडबैक कहते हैं। क्या कहते हैं? फीडबैक कहते हैं। लाइक फ्रेंड्स, हम अभी एक बात समझते हैं कि ये क्यों ज़रूरी है कि हमारी communication तभी क्यों इफ़ेक्टिव होगी। लाइक अगर मैं आपसे कुछ कहना चाह रही हूँ तो जैसे कि आप मेरे रिसीवर हैं एंड मैं आपके लिए सेंडर हूँ, मैं अपनी, मैं आपको ये पूरी बात समझाना चाह रही हूँ, तो अगर आप मुझे कोई प्रतिक्रिया देते हैं, अपना कोई रिएक्शन देते हैं, कोई फीडबैक देते हैं, अगर मैं आपके उस फीडबैक को समझ कर ये पता लगा सकूँ कि हाँ आपको मेरी कही हुई बात समझ आई है या नहीं आई है, और अगर नहीं आई है तो उसको ध्यान में रखते हुए मैं आपको अलग तरीके से अपनी बात समझाना, समझा सकूँ, तो हाँ ये बहुत ज़रूरी होता है अपनी communication को इफ़ेक्टिव बनाने के लिए। तभी मेरी communication जो है प्रभावित communication बन पाएगी, तभी हम लोगों के बीच में एक लिंक बन पाएगा। वरना कई बार ऐसा होता है ना कि दो बंदे कुछ कहना चाह रहे हैं लेकिन एक बंदा जो समझ नहीं पाता है, और सेंडर जो है वो रिसीवर की प्रतिक्रिया को नहीं समझ पाता। सेंडर को लगता है ये मेरी बात क्यों नहीं समझ पा रहा है, लेकिन सेंडर को रिसीवर के प्रतिक्रिया को समझना चाहिए कि अगर ये मेरी इस बात को इस तरीके से नहीं समझ रहा है तो क्यों ना मैं इसे दूसरे तरीके से बोल कर देखूँ। तो इस पॉइंट में हम यही कहना चाह रहे हैं कि अपनी communication को प्रभावित बनाने के लिए सेंडर को यानी बात कहने वाले को रिसीवर की प्रतिक्रिया को समझना चाहिए, उसके फीडबैक को समझना चाहिए। चलिए अपना नेक्स्ट पॉइंट पर हम्म, तो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है परफेक्ट, यानी एक बिल्कुल परफेक्ट communication, communication बिल्कुल सही और इफेक्टिव यानी प्रभावित communication वुड अकर हो सकती है when a thought और आइडिया वॉज ट्रांसमिटेड, जब कोई एक सोच या फिर आइडिया ट्रांसमिटेड किया जाता है उसे सो द रिसीवर, और जो रिसीव हो, जो हमारा रिसीवर होता है, हमारी बात को रिसीव करने वाला होता है, सुनने वाला होता है, perceived exactly same meaning as sender, वो समझे बिल्कुल बिल्कुल सेम वही मतलब उस बात का जो सेंडर कहना चाहता है। यानी हमारी communication इफेक्टिव और परफेक्ट तभी होगी जब कोई थॉट या फिर आइडिया जो कि सेंडर रिसीवर को भेजना चाहता है, समझाना चाहता है, रिसीवर सेम उसी बात को समझ जाए, तो वो जो हमारी communication होगी वो तभी इफेक्टिव होगी और तभी परफेक्ट communication कहलाएगी। ओके, सो अब नेक्स्ट पॉइंट है हमारा communication is essential to understand humans culture and civilization. Communication जो है वो ज़रूरी है समझने के लिए ह्यूमंस यानी इंसानों के कल्चर यानी उनकी संस्कृति को और सिविलाइजेशन यानी सभ्यता को समझने के लिए communication इंपॉर्टेंट है, एसेंशियल है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है communication act as a link. Communication जो है एक्ट करती है कड़ी की तरह, किसके बीच में? Between people, groups and world, यानी communication लोगों को, ग्रुप्स को और संसार को जोड़ती है। ये इन लोगों, ये इन सब के बीच में कड़ी का काम करती है। ठीक है, हम्म। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा success people have better communication way. जो पीपल सक्सेस हो चुके हैं यानी जो लोग मतलब जो लोग सक्सेस हो चुके हैं उन लोगों के पास एक बेटर communication वे होता है। हमने नोटिस किया जो लोग सक्सेस हैं वो एक बहुत अलग ढंग से बात करते हैं, उनके बात करने का, उनका कम्युनिकेट करने का वे ही बहुत अच्छा होता है देन अदर्स, दूसरे लोगों के मुताबिक। सो, इसलिए हम कह सकते हैं इफेक्टिव communication यानी एक प्रभावित communication जो है इज़ एसेंशियल, वो ज़रूरी है to achieve our goals in life, जिससे कि हम अपने गोल्स जो है अचीव कर सकते हैं अपनी लाइफ में। ओके, चलिए फ्रेंड्स अब पढ़ते हैं अपने डेफिनेशंस ऑफ communication की तरफ। यहाँ पे हम डेफिनेशंस पढ़ेंगे communication की। यहाँ पर मैंने आठ से नौ डेफिनेशन दी हुई हैं, आप इन मैंने बहुत अच्छे से ट्राई किया है कि आपको सारी डेफिनेशंस क्लियर हो। यहाँ पे अलग-अलग राइटर ने अलग-अलग डेफिनेशन दी है। ओके फ्रेंड्स, फर्स्ट है हमारी अकॉर्डिंग टू लूथर। लूथर के अकॉर्डिंग क्या डेफिनेशन है communication की? इट इज़ द ट्रांसमिशन, उनके अनुसार communication जो है वो ट्रांसमिशन है ऑफ कॉमनली मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन, यानी ट्रांस यानी कि communication के अंदर ट्रांसमिशन होता है, यानी एक जगह से दूसरी जगह भेजी जाती है, इसके अंदर ट्रांसमिशन होता है मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन का, जो एक ऐसे इंफॉर्मेशन का जो कि बहुत मीनिंगफुल होती है, यानी जिसका कोई मतलब होता है, अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन का ट्रांसमिशन होता है एक पर्सन से दूसरे पर्सन में। And it is also a process, और हाँ ये एक ऐसा प्रोसेस भी है दैट इन्वॉल्व्स, जो कि इन्वॉल्व करता है एक्सचेंज ऑफ बिहेवियर्स, यानी जिसके अंदर बिहेवियर यानी हमारे व्यवहार का एक्सचेंज भी होता है। क्या होता है? व्यवहार का एक्सचेंज भी होता है। सेकेंड है हमारी अकॉर्डिंग टू सेनबोर्न। सेनबोर्न के अकॉर्डिंग communication क्या है? So communication is the process of sending and receiving messages. Sanborn के अकॉर्डिंग communication एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर मैसेजेस का सेंडिंग एंड रिसीविंग होती है, यानी जिसके अंदर हम मैसेजेस को सेंड करते हैं एंड रिसीव करते हैं, और ये जो पूरा प्रोसेस है इसको communication कहते हैं। नेक्स्ट डेफिनेशन है हमारी अकॉर्डिंग टू फॉर्च्यून। फॉर्च्यून के according it is the procedure, ये एक ऐसा प्रोसीजर है वेयर बाय जिसके तहत one mind affects other mind, जिसके तहत एक दिमाग दूसरे दिमाग को इफेक्ट करता है, उस पर असर डालता है। लाइक एक दिमाग दूसरे दिमाग को इफेक्ट करता है, ये जो प्रोसीजर है इसको communication कहते हैं अकॉर्डिंग टू फॉर्च्यून। हमारी फोर्थ डेफिनेशन है according to Newstrom and Davis. Okay, so इनके according communication is the transfer, communication जो है ये ट्रांसफ़र है ऑफ इंफॉर्मेशन, किसका इंफॉर्मेशन का, from one person to another person, यानी एक पर्सन से दूसरे पर्सन तक पहुंचना एक इंफॉर्मेशन का वो communication है। It is a way of reaching others, ये एक रास्ता है जिसके थ्रू हम दूसरों तक पहुंच सकते हैं by transmitting ideas, facts, thoughts, feelings and values. According to Newstrom and Davis, communication एक ऐसा रास्ता है जिससे जिसके रास्ते हम दूसरे लोगों तक पहुंच सकते हैं अपने आइडियाज़, अपने, अपने तथ्यों को, अपने विचारों को, अपनी फीलिंग्स को और अपने मूल्यों को ट्रांसमिट करके। ओके फ्रेंड्स, चलिए अब अपनी नेक्स्ट डेफिनेशन पढ़ते हैं। हमारी नेक्स्ट डेफिनेशन है according to Trewartha. So communication is process of transferring. Communication एक प्रोसेस है जिसके अंदर ट्रांसफरिंग होती है एंड रिसीविंग, और रिसीविंग होती है किसकी, इंफॉर्मेशन की, through use of common symbols. यानी इनके अकॉर्डिंग इसमें communication जो एक प्रोसेस है इसके अंदर ट्रांसफरिंग होती है, किसी चीज़ को हम भेजते हैं, रिसीविंग होती है, कोई जो है रिसीव करता है इंफॉर्मेशन को किसकी मदद से, कॉमन सिंबल्स की मदद से, so that understanding takes place, जिसकी मदद से अंडरस्टैंडिंग जो समझ जो होती है वो पनपती है। ओके फ्रेंड्स, चलिए पढ़ते हैं अपनी सिक्स्थ डेफिनेशन। सिक्स्थ डेफिनेशन है हमारी according to Emery and others. इन्होंने जो बोला communication is art, यानी communication एक कला है ट्रांसमिटिंग इन्फॉर्मेशन, इन्फॉर्मेशन को ट्रांसमिट करने की, एक जगह से दूसरी जगह करने भेजने की, आइडियाज़ एंड एटीट्यूड्स, ठीक है, from one person to another, एक पर्सन से दूसरे पर्सन तक, यानी इनके अकॉर्डिंग एक पर्सन से दूसरे पर्सन तक अपनी इंफॉर्मेशन, आइडियाज़ और एटीट्यूड को ट्रांसमिट करना, ट्रांसफ़र करना, आदान प्रदान करना, इसको बोलते हैं communication. सेकेंड है हमारे according to A Kumar. A Kumar के according communication is process of making a message, यानी communication एक ऐसा प्रोसेस जिसके अंदर हम एक मैसेज को इस लायक, समझने लायक बनाते हैं, making a message understood by satisfying the need sets and ego sets of a receiver. यानी ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर हम एक मैसेज को समझने लायक बनाते हैं जो कि उसको रिसीवर के नीड सेट्स यानी उसकी ज़रूरतों को और उसकी ईगो सेट्स को सेटिस्फाई कर सके। यानी वो मैसेज ऐसा होना चाहिए कि जो सुनने वाला है उसको, वो उसकी ज़रूरत को और उसकी ईगो को सेटिस्फाई कर सके, मैसेज ऐसा होना चाहिए। तो ये जो प्रोसेस है इसको हम communication कहते हैं अकॉर्डिंग टू ए कुमार। तो चलिए फ्रेंड्स अब अपना एक ये चार्ट देखते हैं, simple chart of communication process. इसके अंदर हमने communication प्रोसेस को एक सिंपली सिंप्लीफाई वे में दिखाने की कोशिश की है कि communication प्रोसेस होता क्या है और ये कैसे होता है। सो, इसमें एक सेंडर होता है, सेंडर को हम कम्युनिकेटर भी बोलते हैं, ठीक है। सेंडर को हमने पहले बताया था जो बात कहने वाला होता है, कम्युनिकेटर यानी जो बात स्टार्ट करता है, कहने वाला होता है। ये अपना एक मैसेज होता है या फिर जो इन्फॉर्मेशन होती है उसको भेजता है रिसीवर तक। रिसीवर वो आदमी होता है, वो पर्सन होता है जो रिसीव करता है मैसेज को, सुनता है, ठीक है। इसको कम्युनिकेटिव भी बोलते हैं। रिसीवर जो होता है फिर उस मैसेज को रिसीव करने के बाद यानी प्राप्त करने के बाद, उस इन्फॉर्मेशन को प्राप्त करने के बाद एक अपने एक विचार बनाता है, एक अपनी राय देता है, एक रिएक्शन होता है उसका उस मैसेजेस के ऊपर। उस रिएक्शन को फीडबैक बोलते हैं। उसकी उस प्रतिक्रिया को, उस रिएक्शन को फीडबैक बोलते हैं रिसीवर के। फिर ये जो फीडबैक होता है सेंडर तक जाता है। सेंडर इस फीडबैक के हिसाब से पता लगाता है कि जो रिसीवर है वो उसकी बात को सही तरीके से समझ पाया है या नहीं। अगर सेंडर को ये लगता है फीडबैक से कि रिसीवर सेंडर की बात को सही तरीके से नहीं समझ पाया है, तो सेंडर अपनी उसी बात को दूसरे तरीके से कहने की कोशिश करता है कि शायद रिसीवर इस तरीके से अच्छे से समझ जाए। तो ये हमारा पूरा एक प्रोसेस था, communication प्रोसेस, जो कि हमने इस चार्ट के थ्रू समझने की कोशिश की। आई होप आपको ये बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं पूरा ट्राई करूँगी आपका कोई भी डाउट क्लियर करने के लिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत। पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर तो ज़रूर कीजिए।